दस साल सरकार चलाने के बाद, यानी 2014 में यूपीए सरकार का दसवां वर्ष था, अपने कैपिटल एक्सपेंडिचर का बजट दो लाख करोड़ रुपए, टू लाख करोड़ रुपए तक पहुंचा पाई थी, यानी 90,000 से टू लाख करोड़। और आज कैपेक्स 11 लाख करोड़ रुपए से भी ज्यादा है। यानी 2004 टू 2014 के 10th ईयर में कैपेक्स किसी तरह दुगुने पर पहुंचा था, जबकि हमारी सरकार में कैपेक्स पांच गुना ज्यादा से बढ़ा है। और आप अलग-अलग सेक्टर्स को देखेंगे तो भी आपको सटीक अंदाजा मिलेगा कि आज भारत किस तरह हर सेक्टर की इकोनॉमी पर फोकस कर रहा है। पहले की सरकार के 10 साल की तुलना में हमारी सरकार ने रेलवे का बजट आठ गुना बढ़ाया है, हाईवेज का बजट आठ गुना बढ़ाया है, एग्रीकल्चर का बजट चार गुना से ज्यादा बढ़ाया है और डिफेंस का बजट दो गुने से अधिक बढ़ाया है। और साथियों, हर सेक्टर में बजट में ये रिकॉर्ड बढ़ोतरी और साथ-साथ टैक्स में रिकॉर्ड कटौती करने के बाद की गई है। 2014 में एक करोड़ रुपए कमाने वाली एमएसएमई को प्रिजम्पटिव टैक्स देना होता था, एक करोड़। अब तीन करोड़ रुपए तक की आय वाली एमएसएमई भी इसका लाभ उठा सकती है। 2014 में 50 करोड़ तक कमाने वाली एमएसएमई को 30% टैक्स देना होता था। आज ये रेट 22% है। 2014 में कंपनियां 30% कॉर्पोरेट टैक्स देती थी, आज 400 करोड़ रुपए तक की आय वाली कंपनियों के लिए रेट 25% है। और फ्रेंड्स, बात सिर्फ बजट एलोकेशन बढ़ाने या टैक्स कम करने की नहीं है, बात गुड गवर्नेंस की भी है। मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। अब जैसे कोई कमजोर व्यक्ति होता है जिसका वजन कम हो, लेकिन उसके शरीर में किसी बीमारी के कारण सूजन आए और पहले की तुलना में जरा कपड़े छोटे होने लग जाए, लेकिन क्या उसको हम हेल्दी कहेंगे क्या? वो तंदुरुस्त है ऐसा मानेंगे क्या? वो देखने में भले ही बहुत स्वस्थ लगे, लेकिन हकीकत में तो वो कमजोर होता ही है। 2014 से पहले के बजट का भी ऐसा ही हाल था। तब बजट में बड़ी-बड़ी घोषणाएं इसलिए की जाती थी कि दिखाया जा सके कि अर्थव्यवस्था की सेहत अच्छी है, लेकिन सच्चाई ये थी कि बजट में जो घोषणाएं होती थी वो भी जमीन पर पूरी तरह नहीं उतर पाती थी। ये लोग infrastructure के लिए तय की गई।